नमस्कार प्रिय धनु राशि वाले, दो हज़ार तेईस अब समाप्ति की ओर है और सभी लोग दो हज़ार चौबीस की तरफ प्रवेश करने वाले हैं। प्रिय धनु राशि वाले, आपके लिए दो हज़ार तेईस काफी ज्यादा महत्वपूर्ण रहा। काफी लंबे समय से चल रही शनि की साढ़े साती आपके जीवन में दो हज़ार तेईस में ही समाप्त हुआ। काफी लंबे समय से राहु के प्रभाव के कारण दाम्पत्य जीवन हो या व्यवसाय हो या इनकम हो, इन सभी को काफी ज्यादा यह डेढ़ साल से प्रभावित करके रखा। इसके अलावा जो सबसे ज्यादा आपको कह सकता हूं कि प्रभावित किया वह और कोई नहीं, केतु किया, जो खुद की संपत्ति से दूर कराने की ओर और साथ में जो है माता का स्वास्थ्य खराब, माता को अत्यधिक कष्ट, आपके नीचे लेवल के लोगों के द्वारा अपमानित होना, माता के मृत्यु होना, कर्ज की स्थिति बढ़ना और संपत्ति से रिलेटेड बहुत ज़्यादा नुकसान का भी सामना कराया। लेकिन अब दो हज़ार चौबीस की ओर प्रवेश कर रहे हैं आप। दो हज़ार चौबीस में बहुत ज़्यादा ग्रहों का परिवर्तन नहीं है। आपको बताना चाहता हूं कि शनि, राहु और बृहस्पति और केतु, ये चार ग्रह ऐसे हैं जो काफी लंबे समय के लिए एक राशि पे स्थिर रहते हैं और सबसे ज्यादा मनुष्य के जीवन में यही चार ग्रहों का प्रभाव पड़ता है चंद्रमा के बाद, क्योंकि चंद्रमा मन का मालिक है और आप जो सोचोगे करोगे तो वही। लेकिन उस कर्म क्षेत्र को किस ओर लेके जाना है, कितना बैलेंस बनाना है, ये चार ग्रह बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। तो प्रिय धनु राशि वाले, यही चार ग्रहों के स्थितियों पे मैं आपको बताऊंगा आज के मेरे बहुत ही खास कार्यक्रम में कि धनु राशि वाले दो हज़ार चौबीस की वह कड़वी सच्चाई जो सौ परसेंट आपके जीवन में घटित होगा। ये आज का हमारा कार्यक्रम है जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि दो हज़ार चौबीस में आखिर आपके जीवन में कौन कौन से मुख्य तौर पे घटनाएं घटित होंगी। ये भी मत सोचना कि ये जो वीडियो है प्रॉपर तौर पे सिर्फ पॉजिटिव बोलने के लिए है। इसमें मैं बहुत चीज़ों से आपको अवेयर भी करूंगा और बताने का प्रयास करूंगा कि ग्रहों का ये स्थिति आपके जीवन में दो हज़ार चौबीस में इस प्रकार का प्रभाव दे सकता है। ये जो राशिफल रहेगा धनु राशि वाले चंद्र राशि के अनुसार आधारित है। अगर आपको अपना चंद्र राशि पता है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको अपना चंद्र राशि नहीं पता है तो आप नाम के अनुसार या लग्न के अनुसार इस जानकारी को देख सकते हैं। प्रिय धनु राशि वाले, तो चलिए दो हज़ार चौबीस की कड़वी सच्चाई जानने का प्रयास करते हैं ग्रहों के अकॉर्डिंग। धनु राशि वाले, सबसे पहला यहां पे देखिए क्या है कि पूरे दो हज़ार चौबीस में आपके कर्म क्षेत्र में कन्या राशि में केतु विराजमान होगा। केतु को पिछले जन्म के अधूरे काम को पूर्ण करने का कारक माना जाता है और आपके जन्म कुंडली में कर्म क्षेत्र में केतु कन्या राशि यानी बुध का मैनेजमेंट का राशि, व्यापार का राशि, कम्युनिकेशन का राशि और साथ में जो है उद्योगपति जो बड़े बड़े बनते हैं उसको भी रिलेट कन्या राशि ही करता है। इसमें केतु का विराजमान होना आपको स्पष्ट तौर पे दिखाता है कि दो हज़ार चौबीस में जो है आपको नए नए व्यापार के अवसर प्रदान होंगे। आप अपने जीवन में पिछले जन्म में कोई बड़ा सोच रखे थे या बहुत ही ज्यादा प्रतापी बनने का कोशिश किए थे, जो अधूरा छूट चुका था वह पूर्ण करा देगा। पिछले जन्म में पिता के द्वारा आपको जो कष्ट मिला था या फिर पिता के द्वारा आपको संपत्ति से अपमानित कर दिया गया था, इस जन्म में केतु जो है दो हज़ार चौबीस में पिता के द्वारा संपत्ति, नई नौकरी और व्यवसाय के योगों में वृद्धि, आपका खोया हुआ सम्मान, उच्च पद की प्राप्ति और साथ में जिनको नौकरी या व्यवसाय को लेकर के बिल्कुल अस्थिरताएं पड़ी हुई थी, इसमें पूर्ण रूपेण संजोग बेहतर बनाना चालू कर देगा। दूसरी महत्वपूर्ण बात क्या है, कहते हैं किसी का लग्नेश मजबूत हो जाए तो वह मनुष्य जो है अपने जीवन में अत्यधिक सफल होता है। एक मई दो हज़ार चौबीस तक आपके लग्न पे लग्न कारक ग्रह यानी धनु राशि, जो आपके लग्न होते हैं धनु लग्न, उसके स्वामी बृहस्पति की नौवीं दृष्टि रहेगी। यानी एक मई तक जीवन में जो भी आपने गलतियां किया व्यापार में, जिसके कारण आपको बड़ा नुकसान करना पड़ा, आपकी स्ट्रेटेजी काम नहीं आई, आपका कैलकुलेशन बिल्कुल फेल हुआ, एक मई तक आपके व्यापारिक स्ट्रेटेजी में जबरदस्त ग्रोथ और सफलता देकर के रखेगा बृहस्पति। इसके अलावा पंचम भाव में बृहस्पति का विराजमान होना आपके जीवन में लॉटरी, सट्टा, शेयर मार्केट में व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए कारक तत्व प्रभाव निभाएगा। और इसके अलावा जो है सबसे ज्यादा जो है आपके जीवन में आपको यही बृहस्पति जो है मैनेजमेंट और बुद्धिमत्ता प्रदान करेगा। मतलब आप अपने जीवन के बड़े बड़े निर्णय जो अब तक नहीं ले पाए थे, एक मई दो हज़ार चौबीस तक निश्चित तौर पे हंड्रेड परसेंट लेते हुए दिखेंगे। ये स्पष्ट तौर पे प्रमाणित हो रहा है। हालांकि एक बात अवश्य बताना चाहता हूं, राहु, केतु और शनि ये तीनों मनुष्य को कभी-कभी आक्रामक, अहंकारी और क्रोधित बनाते हैं। अतः व्यापार में तरक्की और उन्नति के अवसर तो खुलेंगे, जीवन के निर्णय तो बिल्कुल आपके जीवन में अच्छे होते हुए दिखेंगे। भाग्य स्थान पे एक मई तक बृहस्पति का दृष्टि पड़ने के कारण पदोन्नति, प्रमोशन और विदेश यात्रा में तो ये सफलता देगा ही, लेकिन आपको अपने अहंकार और क्रोध पे नियंत्रण रखना पड़ेगा। ओवर कॉन्फिडेंस रावण तक को नहीं छोड़ पाया, किसी को नहीं छोड़ पाया, तो आप तो एक मनुष्य हैं। मैं इस चीज को जानता हूं, आप डाउन टू अर्थ इंसान होते हैं, आप नहीं चाहते कभी किसी का बुरा करना, लेकिन कहते हैं कि शरीर की गर्मी और लक्ष्मी की गर्मी को दुनिया में बहुत कम लोग बर्दाश्त कर पाता है। दूसरी महत्वपूर्ण बात अगर मैं करूं, आय की स्थिति के बारे में बात कर दूं, प्रिय धनु राशि वाले, आज के कलयुग में दौलत नहीं है तो आप इस दुनिया में कोई वजूद नहीं रखते हैं, याद रखिएगा। मैं बार बार बोलता हूं, आप जो समाज सेवा करते हैं आप कीजिए और ज्यादा कीजिए, लेकिन दूसरों के चक्कर में जो रोड पे आते हैं तो लास्टली आपको कुंडली ही दिखाना पड़ेगा ना। इसीलिए खुद थोड़ा चलाकर होशियार तो आपको बनना ही चाहिए। यानी धनु राशि वाले, अगर मैं दो हज़ार चौबीस में इनकम की बात करूं तो मैं जो बोल रहा हूं आप सीधे तरीके से समझ लेना। आपके कुंडली में आय स्थान पे एक मई तक बृहस्पति की दृष्टि होगी और धन कारक शनि जो है कुंभ राशि में तीस जून तक मार्गी पोजीशन पे रहेगा। मतलब तीस जून दो हज़ार चौबीस तक लॉटरी, सट्टा, शेयर मार्केट से धन हो, संपत्ति सेल होकर के धन की प्राप्ति हो, विदेश यात्रा से या एक्सपोर्ट इंपोर्ट से धन हो, या तीस जून तक जो है रिश्तेदारों से, बड़े भाई बहनों से, सरकार से या जो भी आप काम करते हैं उसमें धन की कमी नहीं होगी। अब अगर कोई ऑटो चालक है और वो बोलेगा कि मैं करोड़पति बन जाऊंगा, ऐसा पॉसिबिलिटी नहीं होता है। ग्रह हमेशा वही फल देता है जो आप कर्म क्षेत्र में होते हो। अगर आप ऑटो चला रहे हो तो दस सवारी के जगह तीस सवारी मिलेगा, और अगर आप ऑटो बेच रहे हो तो सौ ऑटो के जगह तीन सौ ऑटो बिकेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि आप तुरंत जो है ऑटो कंपनी का फैक्ट्री ही खोल के बैठ जाओगे। ग्रह कैपेबिलिटी और कैपेसिटी के अनुसार फल देता है, याद रखना। यानी धनु राशि वाले तीस जून तक आपको धन दौलत की कहीं से कमी नहीं होगी, आप लिख लो। हंड्रेड परसेंट मैं इस चीज को श्योरिटी और गारंटी के साथ बोलता हूं। तीस जून तक आपके जीवन में सफलता ही सफलता है पैसे के मामले में, इसमें कोई शक नहीं है। अब मैं बताना चाहता हूं कि संपत्ति की स्थिति के बारे में देखिए प्रिय धनु राशि वाले, बृहस्पति चतुर्थ भाव का अधिपति होकर के पंचम भाव में बैठा हुआ है और लग्न का मालिक और सुख का मालिक होकर के केंद्र अधिपति दोष इसलिए इनके ऊपर नहीं लगता क्योंकि ये लग्नेश है। यानी सुख का मालिक का पंचम भाव में एक मई तक बैठना और एक मई के बाद यही बृहस्पति का षष्ठ भाव पे चला जाना वृषभ राशि में, शत्रु की राशि में। और एक बात आपको बहुत ही क्लियर बता दूं, षष्ठ भाव का बृहस्पति सबसे ज्यादा नुकसानदायी होता है। आपको अच्छा लगे या खराब लगे, पर खराब तो खराब ही है, आप याद रखना। यानी आपके जीवन में आपके पास दुनिया का सबसे बेहतरीन कार क्यों ना हो जाए, ऑफ रोड गाड़ी ही क्यों ना हो जाए, पर इस बात की कोई श्योरिटी नहीं है कि हर जगह वो ड्राइव करने पे चल ही जाएगा। यानी किसी भी चीजों में स्मूथनेस अत्यंत आवश्यक होता है, वो जिंदगी का बात हो या फिर जो है आपके कर्म क्षेत्र की स्थिति की बात हो।
आपके जीवन में एक मई तक भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति का सॉलिड योग बनेगा, क्योंकि शनि भी मार्गी रहेंगे तीस जून तक। जहां बृहस्पति और शनि प्रबल हो जाए, संपत्ति सुखों में कोई दिक्कत नहीं है। एक मई तक भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति का योग बहुत ही बेहतर बनता हुआ दिखता है। अगर आप भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति बनाना चाहते हैं तो सीधी बात करता हूं धनु राशि वाले, एक मई तक एफर्ट लगा लीजिए, जितना ताकत लगाना लगा लीजिए, बन जाएगा। लेकिन एक मई के बाद बृहस्पति षष्ठम भाव पे चले जाएंगे और तीस जून से शनि हो जाएगा वक्र पोजीशन पे। यानी आपके जीवन में तीस जून के बाद आपके घरेलू स्थितियों में अस्थिरता देखने को मिल सकता है। तीस जून के बाद अगर आप कोई भी संपत्ति बिना सोचे समझे लेते हैं तो लिटिगेशन में आ सकता है। आपके घरेलू अस्थिरताओं में थोड़ी मतभेदता हो सकती है, माता आपके खिलाफ हो सकते हैं, या आपके अंडर में जो लोग काम कर रहा है तीस जून के बाद आपके पीठ पीछे षड्यंत्र कर सकता है। तीस जून के बाद आपके परिवार के लोग हों, आपके दोस्त हों, यार हों, उन लोगों से अपने कोई भी लो फॉल शेयर नहीं करना है, नहीं तो उन लोगों के द्वारा बड़ा नुकसान हो सकता है। इस चीज को आपको पूर्ण रूपेण ध्यान देना चाहिए, ये मैं आपको बहुत ही क्लियर बताता हूं। और अगर आपको लगता है कि तीस जून के बाद प्रॉपर्टी लेने में सक्षम नहीं है, पैसे जमा कीजिए, आपके लिए बहुत ज्यादा बेहतर रहेगा। सीधी बात मैं करना चाहता हूं धनु राशि वाले, अगर मैं बात करूं कि क्या स्थिति है आपके जीवन में इनकम का, सीधी बात मैंने बताया है कि आय स्थान पे बृहस्पति का दृष्टि और शनि का मजबूत होना प्रभावशाली है, लेकिन तीस जून के बाद पैसे को आपको बचा करके रखना पड़ेगा। तीस जून के बाद आपके मित्र हो, दोस्त हो, यार हो, गलत रिलेशनशिप ही क्यों ना हो, आप पैसे को बचा करके रखिएगा। अगर तीस जून के बाद आप गलत चीजों पर पैसा लगाते हैं तो संपत्ति से भी नुकसान होगा और धन से भी नुकसान होगा और पैसे हो जाएंगे जीरो, फिर बन जाएंगे कर्जदार, क्योंकि छठे भाव का बृहस्पति कर्जदार बनाता है। इसलिए आपको तीस जून से पहले जीवन के बड़े बड़े फैसले कर लेने चाहिए। अगर मैं बात करूं विवाह की स्थिति की बात करूं, इसमें भी यही फॉर्मूला लागू होगा तीस जून तक का। बृहस्पति पंचम भाव पे विराजमान है, लग्न का मालिक का पंचम भाव में जाना आपके जीवन में तीस जून तक जो है, और बृहस्पति शनि का मार्गी पोजीशन तीस जून तक आपके जीवन में लाभकारी स्थिति में रहेगा। मतलब जिनको प्रेम विवाह करना है आपके लिए एक मई तक का समय बहुत ही अच्छा है। मैं बहुत ही सीधी बात करता हूं, एक मई के बाद दो हज़ार तेईस चौबीस में थोड़ा सा आपको लव रिलेशन में दिक्कतें आ सकती हैं, थोड़ा सा शिक्षा में दिक्कत आ सकता है। अतः एक मई के बाद आप किसी भी तरीके से अपने गलत लव लाइफ के चक्कर में नहीं फंसना है।
एक मई के बाद किसी भी हाल में आप रिश्ता जोड़ने से पहले थोड़ा सावधान रहिएगा। और तीस जून को देखिए शनि वक्री हो जाएंगे पंद्रह नवंबर तक, तो आपको किसी भी हाल में अपने जीवन साथी से वैचारिक मतभेदता नहीं करना है, अपने जीवन साथी से तालमेल बेहतर बना करके रखना है और दूसरों के कहने पे अपनी वैवाहिक जीवन को खराब मत कर लीजिएगा धनु राशि वाले। अगर मैं बात करूं धनु राशि वाले, कैसा रहेगा आपके जीवन में संतान पक्ष की स्थिति। एक मई तक संतान की तरक्की है। एक मई के बाद संतान पक्ष को धन खर्च करने से पूर्व भी आपको सोचना चाहिए। तीस जून से पहले नौकरी में बड़ी सफलता है। तीस जून के बाद आपको नौकरी व्यवसाय चेंज करने से पहले थोड़ा बचना चाहिए, ये आपके लिए बेहतर रहेगा। उपाय के तौर पे क्या करना चाहिए? उपाय के तौर पे धनु राशि वाले पूरा का पूरा दो हज़ार चौबीस तक मैं आपको बात करता हूं, शिव चालीसा का पाठ चालू कर दीजिए। पीला चंदन का तिलक आपके लिए अत्यंत आवश्यक रहेगा। पूरा दो हज़ार चौबीस में आप गुरुवार के दिन गाय को गुड़ अवश्य खिलाइए। और सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो कोशिश कीजिए प्रत्येक दिन जो है भगवान विष्णु को कोई भी पीले रंग का मिठाई का भोग लगाने के लिए या किशमिश या छुआड़े या फिर खजूर का भोग लगा सकते हैं। और किसी भी कंडीशन पे जो है आपको जो है शनिवार के दिन किसी के साथ मतभेदता नहीं करना है, कोई डील नहीं करना है, नहीं तो राहु डिस्टर्ब कर सकता है। तो प्रिय धनु राशि वाले, दो हज़ार चौबीस का वह सच्चाई हंड्रेड परसेंट घटने वाली घटनाएं जो आपके साथ घटित होगी, इस विशेष कार्यक्रम में आपको संपूर्ण जानकारी मैंने दे दिया। उम्मीद करता हूं कि बताई गई जानकारी से संतुष्ट होंगे। चैनल पर नए हैं तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलता हूं अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अच्छे से रहिए, धन्यवाद।